हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम चैनल Upchar Nuskhe में डेली एक लेटेस्ट वीडियो अपलोड करते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक करें, जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की हुई सारी वीडियो सबसे पहले देखने को मिले। 25 तारीख को जन्मे लोग राशिफल 2018। अंक ज्योतिष 2018 का राशिफल आपके जन्म तारीख और आपके मूलांक पर आधारित होता है। अंक ज्योतिष में 9 ग्रहों सूर्य, चंद्र, गुरु, यूरेनस, बुध, शुक्र, वरुण, शनि और मंगल की विशेषताओं के आधार पर अध्ययन किया जाता है, जो इस बात पर निर्भर करता है कि कौन से ग्रह पर किस अंक का असर होता है। 9 ग्रह हमारे जीवन पर काफी गहरा प्रभाव डालते हैं। तो चलिए जानते हैं कि 25 तारीख को जन्मे लोगों के लिए साल 2018 कैसा रहेगा और उन्हें क्या क्या फल देगा। सबसे पहले बात करते हैं 25 तारीख को जन्मे लोगों के लकी कलर, लकी डे और लकी डेट के बारे में। लकी कलर हरा, सफेद और पीला। लकी डे रविवार, सोमवार और बुधवार। लकी डेट 7, 16 और 25। अब बात करते हैं 25 तारीख को जन्मे लोगों के स्वभाव के बारे में। 25 तारीख को जन्मे लोग बहुत ही आकर्षक और प्रोफेशनल व्यक्ति होने के साथ ही दिमागी और मेधावी होते हैं। ये लोग बहुत जल्द ही किसी पर भी विश्वास कर लेते हैं, जिस कारण ये लोग कई बार अपने आसपास के लोगों से ही धोखा खा जाते हैं। 25 तारीख को जन्मे लोग अपने दोस्तों में कूल और डिसेंट फ्रेंड के रूप में जाने जाते हैं। ये लोग दिल के इतने साफ होते हैं कि बिना कुछ सोचे ही सामने वाले को इनकी बात का बुरा लग सकता है, अपनी बात कह जाते हैं। प्यार के मामले में भी ये लोग बहुत ही लकी होते हैं। ये अपनी खुशियां तो अपने पार्टनर के साथ बांट देते हैं, परंतु अपने दुख किसी से भी शेयर नहीं करते। अब बात करते हैं 25 तारीख को जन्मे लोगों के लिए साल 2018 में उनकी शिक्षा और करियर के बारे में। भविष्यफल 2018 के अनुसार शिक्षा के मामले में यह साल आपके लिए बढ़िया रहेगा। इस वर्ष आप काफी मेहनत करेंगे और अपने लक्ष्य को पाने के लिए सकारात्मक प्रयास भी करेंगे। अगर आप एक छात्र हैं तो शुरुआती संघर्ष के बाद आपको अपने परिश्रम के शुभ परिणाम अवश्य देखने को मिलेंगे और वे छात्र जो सरकारी नौकरी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें भी उनकी मेहनत के सकारात्मक परिणाम प्राप्त होंगे। कुल मिलाकर शिक्षा और करियर के मामले में यह साल आपके अनुरूप रहने वाला है। अब बात करते हैं 25 तारीख को जन्मे लोगों के लिए साल 2018 में उनके प्रेम और वैवाहिक जीवन के बारे में। भविष्यफल 2018 के अनुसार प्रेम और वैवाहिक मामलों में यह साल आपके लिए बहुत ही यादगार रहने वाला है। वैवाहिक जातकों का जीवन भी इस वर्ष उत्साह और खुशियों से परिपूर्ण रहेगा। इस वर्ष आप जीवन साथी के साथ मिलकर संयुक्त रूप से किसी नए व्यवसाय की शुरुआत भी कर सकते हैं। भविष्यवाणी 2018 के अनुसार इस वर्ष आप अपने पार्टनर को खुश रखने के लिए किसी रोमांटिक सैर पर भी जा सकते हैं। इस यात्रा से आपके संबंधों में मधुरता आएगी। कुल मिलाकर प्रेम और वैवाहिक मामलों में यह साल आपके लिए बढ़िया रहेगा। अब बात करते हैं 25 तारीख को जन्मे लोगों के लिए साल 2018 में उनकी नौकरी और व्यवसाय के बारे में। भविष्यफल 2018 के अनुसार नौकरी और व्यवसाय के मामले में यह साल आपके लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है। कार्य क्षेत्र पर इस वर्ष वेतन वृद्धि होने के साथ ही पदोन्नति की भी अपार संभावना है। व्यावसायिक जातकों को भी इस वर्ष बड़ा लाभ मिलने के योग बन रहे हैं और जो जातक घर बैठकर अपना कोई व्यवसाय कर रहे हैं उनके लिए भी यह समय लाभकारी रहेगा। यदि इस वर्ष आप अपने कार्य क्षेत्र में सोच समझ कर निर्णय लें तो आप बहुत उन्नति करेंगे। वे जातक जो प्रिंटिंग और पब्लिशिंग फील्ड से जुड़े हुए हैं उनके लिए भी यह साल अच्छा रहने वाला है। अब बात करते हैं 25 तारीख को जन्मे लोगों के लिए साल 2018 में उनकी आर्थिक स्थिति के बारे में। भविष्य फल 2018 के अनुसार आर्थिक स्तर के मामले में यह साल आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। इस वर्ष आय में वृद्धि होगी और पैसों की आवक भी अच्छी रहेगी। आर्थिक स्थिति को बेहतर बनाने के लिए आप कुछ अतिरिक्त प्रयास करेंगे। इसी के साथ प्रॉपर्टी में निवेश करना भी आपके लिए फायदेमंद रहेगा। इस वर्ष आपको पैसों की कमी का सामना नहीं करना पड़ेगा और न ही पैसों की कमी के कारण आपका कोई काम रुकेगा। अब बात करते हैं 25 तारीख को जन्मे लोगों के लिए साल 2018 में उनके पारिवारिक जीवन के बारे में। भविष्य फल 2018 के अनुसार पारिवारिक स्तर पर यह साल आपके बेहतरीन सालों में से एक रहने वाला है। इस वर्ष आपका ध्यान परिवार की ओर अधिक रहेगा। इसके अलावा पारिवारिक जीवन के लिए भी यह साल अच्छा संकेत दे रहा है। इस वर्ष आप अपने परिजनों के साथ अच्छे क्षण व्यतीत करेंगे और सैर सपाटा और मनोरंजन गतिविधियों से व्यस्त रहेंगे। पारिवारिक जीवन में शांति का माहौल बना रहेगा। अब बात करते हैं 25 तारीख को जन्मे लोगों के लिए साल 2018 में उनके स्वास्थ्य के बारे में। भविष्य फल 2018 के अनुसार स्वास्थ्य के मामले में यह साल आपके लिए सामान्य रहने वाला है। इस वर्ष आप अपनी सेहत और फिटनेस पर अधिक ध्यान देंगे, लेकिन इसी के साथ ध्यान रखें कि बाहर का खाना खाने से परहेज करें और नियमित रूप से योग, व्यायाम और आध्यात्मिक चिंतन करें। फ्रेंड्स, अगर आपको यह सभी बातें पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।